जब प्रभु के वचनों से हम सीखने जा रहे हैं, एक भूख के साथ, एक प्यास के साथ प्रभु के चरणों में बैठे हैं ना। हर संडे जो भी सिखाया जाता है, प्रभु का वचन ऐसा कहता है, आप सत्य को जानोगे। बोलो, मैं सत्य को, सत्य को जानूंगा और सत्य मुझे मुक्त करेगा। तो डिलीवरेंस, छुटकारा, चाहे वो आपकी चिंता से हो, दुख से हो, तकलीफ से हो, बीमारी से हो, कर्जे से हो, चाहे कोई भी बंधन हो, छुटकारा न सिर्फ आखिरी दुआ में आता है, छुटकारा वचन सुनने से भी आता है। आमीन। हाथों को उठाए, छोटी दुआ करें, प्रभु आज सत्य को ग्रहण करने के लिए मुझे अनुग्रह दो। आज मैं सत्य को जान लूं और सत्य के द्वारा मैं मुक्त हो जाऊं। प्रभु से कहिए, प्रभु मुझे मुक्त होना है मेरी चिंताओं से, बीमारियों से, कर्जे से, तकलीफ से, दुख से, दुष्टात्मा से, शैतान के कामों से, जो भी तकलीफ आपके जीवन में हो उसको लेकर कहिए, प्रभु मुझे मुक्त होना है व्यसन से, चाहे कुछ भी हो, कोई भी पाप हो, कहिए प्रभु से, प्रभु मुझे छुटकारा पाना है और आज तेरे सत्य को जब मैं सुनूं मैं छुटकारा पाऊं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। पिता ये हमारी दुआ है, आज आपके सत्य को जानने के द्वारा, आपकी बातों को सीखने के द्वारा आप हमें मुक्त करिए यीशु मसीह के नाम में, आमीन, आमीन। ओके प्यारो, लास्ट जब मैंने कुछ बातें आपको सिखाई थी, एक सिद्धांत के विषय में सिखाया था, बोने और काटने का सिद्धांत। बाइबल में ऐसी कई बातें हैं प्यारो, सिद्धांत है, नियम है जो हमें सीखने जरूरी है। और उसमें एक सबसे बेसिक बात, मूलभूत बात, जिसको कई बार विश्वासी जब अपने विश्वासी जीवन में आगे बढ़ता है, कोई व्यक्ति प्रभु यीशु के पीछे के पीछे चलने की शुरुआत करता है, तब ये एक बेसिक बात को नहीं जानने के कारण ढेर सारे, बोले ढेर सारे, ढेर सारे आशीषों को वो गवाता है, पा नहीं सकता। कई लोगों को वो देखता है कि वो आशीषित हो गए, लेकिन मैं यीशु के पीछे चल रहा हूं, लेकिन फिर भी मैं खाली हाथ जी रहा हूं। मुझे जो पाना चाहिए, मेरे जीवन में जो दिखना चाहिए वो नहीं दिख रहा, क्योंकि कुछ ऐसी बातें, मूलभूत बातें, नियम, सिद्धांत परमेश्वर के हैं, मनुष्य के नहीं, परमेश्वर के हैं, जिसको हम नहीं जानते होते, या तो उसे लाइटली लेते हैं।
या तो उसमें कॉम्प्रोमाइज कर देते हैं, समाधान कर देते हैं। और इस कारण से कई बार हम विश्वासी होने के बावजूद, यीशु के पीछे चलने के बावजूद आशीष नहीं पाते। उसमें से एक बेसिक चीज, बहुत ही बेसिक, मतलब एकदम मूलभूत बात आज हम सीखने वाले हैं, वो है ब्लेसिंग्स ऑफ फेलोशिप, संगति के आशीष। बोलिए, संगति के आशीष। कई बार हम संगति में आना, चाहे वो संडे हो, चाहे ऑनलाइन प्रार्थना संगति हो, चाहे ऑनलाइन बाइबल स्टडी हो, संगति को हम लाइटली लेते हैं, साहजिकता से लेते हो, ठीक है, एक आध बार नहीं गया तो क्या जाने वाला है, ऑनलाइन कौन देखने वाला है, बोल दूंगा ऑनलाइन जुड़ा था, बीच बीच में सो गया, खा लिया, पी खाने पीने बैठ गया, टीवी देख लिया, मोबाइल चैट शुरू कर दिया, कौन देखने वाला है। संगति में इतनी आशीष है प्यारो, और वो हम नहीं जानते, इसलिए कई बार संगति को, चाहे वो संडे की हो या तो और कोई संगति हो, हम उसे बहुत ही लाइटली लेते हैं और उसके कारण प्यारो हम बहुत सारी आशीषों को गंवाते हैं। आज कुछ आयत से हम आपको बताएंगे कितनी अद्भुत आशीष प्रभु ने उन लोगों के लिए बोली है जो संगति में प्रभु के चरणों में बैठते हैं। प्यारो, शुरुआत से ही प्रभु ने ये बात को हमें सिखाया और इसलिए हमने हर बार प्रयत्न किया है, चाहे वो संडे हो या तो और कोई फेलोशिप हो, उससे मिस ना करे, उससे गवाए नहीं। एक बार हम अहमदाबाद से दूर आउट ऑफ गुजरात शायद हम कहीं जा रहे थे और हम हाईवे पर थे। हाईवे पर हम जा रहे थे, वो संडे का दिन था और नज़दीक में कोई भी कलीसिया नहीं थी, कोई भी चर्च नहीं था। और रास्ते में हमने सोचा अगर हम वेट करेंगे तो जो गांव हम पहुंचना चाहते हैं वहां तो हम देर से ही पहुंचेंगे, चर्च खत्म हो गया होगा, संगति खत्म हो गई होगी। नज़दीक में और कोई चर्च नहीं था और तुरंत सबने मिलकर डिसाइड किया कि हम हाईवे के किनारे ही चर्च बिठा देंगे। और गाड़ी हमने रोक दी हाईवे के किनारे, साइड में अच्छी जगह लेकर वहाँ साइड में कर दी गाड़ी। और वहाँ हम करीब छः सात लोग थे, यूथ हम पूरा जा रहे थे, वो साइड में बैठकर कलीसिया के टाइम, चर्च के टाइम, चर्च सर्विस वहाँ हाईवे पर साइड में गाड़ी करके हमने चलाई थी, क्योंकि हम जानते हैं प्यारो, संगति परमेश्वर के साथ की वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। हालेलुया।
और वो बहुत ही आनंददायी समय था। बस जैसे चर्च सर्विस चलती, हमने कुछ गाने गाए, किसी ने प्रभु का वचन शेयर किया, फिर दान भी दिया गया और फिर हम, हमें जहाँ जाना था संगति करके परमेश्वर के साथ हम फिर वहाँ से फिर से गाड़ी लेकर आगे बढ़े। प्यारो, हम पूरा प्रयत्न करते आए हैं और करते रहेंगे, क्योंकि परमेश्वर के साथ की संगति बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसमें हम समाधान नहीं कर सकते। आए कुछ आयत को हम पढ़े, इब्रानियों 10 और 25, यहाँ पर हम आपके लिए रखेंगे, हम मिलकर पढ़ना चाहते हैं। इब्रानियों 10 और 25, परमेश्वर का वचन कहता है, और एक दूसरे के साथ, मेरे पीछे पीछे बोले, और एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना न छोड़े। पढ़ सकते हो आप, जिसको नहीं मिला यहां पर आप देख सकते हो। फिर से बोले, और एक दूसरे के साथ हो सके तो, ऐसा कहां लिखा है? ऐसा तो नहीं लिखा है। हो सके तो, मूड आए तो, अच्छा लगे तो, छुट्टी हो तो, इच्छा हो तो, कोई तो यहां नहीं है। प्रभु का वचन क्या कहता है? एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना न छोड़े, जैसे कितनों की रीति है, पर एक दूसरे को समझाते रहे, ज्यों-ज्यों उस दिन को निकट आते देखो, त्यों तो त्यों त्यों और भी अधिक यह किया करो। सिर्फ संडे काफी नहीं है, प्रभु का वचन कहता है और भी अधिक किया करो। ओ संडे मुंह दिखा है चलेगा, अब पूरा वीक जैसे जीना है, कहाँ कौन देखने पूछने वाला है। संडे मुंह दिखा दिया। प्रभु का वचन कहता है पहली बात, इकट्ठा होना न छोड़े, और ज्यों-ज्यों वो दिन प्रभु का आगमन नजदीक आता जाए, क्या करना है हमें? और अधिक किया करना है। क्या करना है अधिक? क्या करना है अधिक? इकट्ठा होना है। प्रभु का वचन हमसे आशा रखता है, ये परमेश्वर की आज्ञा है, इकट्ठा होना न छोड़े। बोले इकट्ठा होना नहीं छोड़ना है। हालेलुया। कोई भी बहाने प्यारो नहीं चलेंगे। कुछ और आयत मैं पढ़ना चाहता हूं, लेकिन हम कई बार प्यारो अपनी रीति से, गुजराती में जिसे बोलते हैं छटक बारी, भागने का मौका अवसर ढूंढ लेते हैं, बचने का अवसर ढूंढ लेते, बहाने बना देते प्यारों। कुछ लोग कहते हैं, आप में से कोई हो सकते हो ना ये लिस्ट में, पहला बहाना है मैं तो घर पर बैठता हूं ना, घर पर बैठ लेता हूं मैं।
उनको पता है पास्टर जब भी मिलेंगे पहले ही पूछेंगे कि आप दिखते नहीं हो। हम पूछे उससे पहले ही बोलते थे मैं घर पर बैठता हूं एकदम। कुछ लोग कहते हैं मैं पर्सनल प्रेयर कर लेता हूं ना, काफी है, मैं पर्सनली प्रेयर करता हूं पास्टर। कुछ लोग कहते हैं पर, पर्सनली मैं बाइबल पढ़ लेता हूं। अगर पर्सनल ही काफी था तो शुरुआत में कलीसिया स्थापित नहीं करते प्रभु। ये कलीसिया की अगर आवश्यकता नहीं होती तो प्रभु यीशु ये नहीं कहते मैं मेरी कलीसिया बनाऊंगा और उसके विरुद्ध शैतान की कोई भी शक्ति प्रबल नहीं होगी। प्रभु यीशु ने कहा मैं मेरी कलीसिया बनाऊंगा। तो प्रभु की योजना थी ये कलीसिया बनाना। सिर्फ personal prayer, personal Bible study घर पर बैठे बैठे ही कर लेना काफी होता तो प्रभु ये व्यवस्था नहीं करते। कुछ लोग कहते हैं मैं अकेला काफी हूं, मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैं अकेला काफी हूं विश्वासी जीवन, जीवन में आगे बढ़ने के लिए, इनफ है, इनफ ज्ञान है, मैं आत्मिक रीति से स्थिर हूं, दृढ़ हूं, मुझे जरूरत नहीं है, मुझे जरूरत नहीं है संगति की। कुछ लोग कहते हैं मैं, मुझे है ना मजा नहीं आता, संडे ऑनलाइन बाइबल स्टडी में संगति में मजा नहीं आता। कितनों को मजा नहीं आता? कुछ कहते हैं वो बात नहीं है, अब पता नहीं कौन सी बात नहीं है। हम खुद मजा लेने नहीं आते इस कलीसिया में, हम परमेश्वर को खुश करने आते हैं। हालेलुया। हमारी मजा के लिए हम यहां नहीं आते, हमारे एंटरटेनमेंट के लिए हम यहां पर नहीं आते, हमारी खुशी के लिए हम यहां पर नहीं आते कि बैंड बाजा बजाया जाए यार अब फुल-, प्रफुल्लित हो जाओ, आप प्रफुल्लित हो जाओ, इसलिए ये जगह नहीं है। हमें प्रभु को खुश करना है, इसलिए ये जगह है, इसलिए संगति है। मोटिव्स ही बदल गए, उद्देश्य ही बदल गए, मजा नहीं आ रही, अच्छा नहीं लगता। कुछ लोग कहते हैं वहां है ना वो होता है ना उससे मेरी नहीं बनती, या तो वो होती है ना उससे मुझे नफरत है इसलिए मैं नहीं आती। आप प्रभु को मिलने आते हो या उसका मुंह देखने के लिए आते हो? कितने सारे बहाने हमारे पास होते हैं नहीं कलीसिया में नहीं, नहीं आने के लिए। वो मुझे बोल गया ना इसलिए मैं नहीं आती। अब बोल गया कोई और, शिक्षा प्रभु को, झगड़ा किसी के साथ हुआ, शिक्षा प्रभु, प्रभु से, प्रभु मैं तुझे मिलने नहीं आऊंगी। क्यों? वो बोल गया, वो बोल गई।
प्यारो, ये सब बहाने हमारे, हमें परमेश्वर की संगति से दूर रखते हैं। विश्राम दिन को, रविवार को अलग करना ये चिन्ह है कि आपने अभी भी प्रभु को सम्मान देना जारी रखा है। आमीन। समझ रहे हो आप? ड्यूटेरोनॉमी, अ, व्यवस्था विवरण पांचवा अध्याय और बारहवीं आयत पढ़े। व्यवस्था विवरण पांच और बारह। तू विश्राम दिन को मानकर पवित्र रखना, जैसे तेरे परमेश्वर यहोवा ने तुझे आज्ञा दी। फिर से मैं कह रहा हूं, विश्राम दिन पुराने समय में था, पुराने नियम में था, वो ही मान सम्मान या तो वो ही, अ, अ, जो महत्व था वो नए नियम में रविवार को दिया गया। परमेश्वर के लोग चेले नए नियम में रविवार को मिलते थे क्योंकि वो दिन प्रभु यीशु का पुनरुत्थान हुआ था। तो प्रभु की ये आज्ञा है, क्या आज्ञा है? तुम विश्राम दिन को मानकर पवित्र रखना। बोले परमेश्वर की ये आज्ञा है, रविवार को मुझे पवित्र मानना है। पवित्र मानना मतलब उसे अलग करना, प्रभु की आराधना के लिए, प्रभु को महिमा देने के लिए, प्रभु की संगति के लिए मुझे उससे अलग करना है। ये मनुष्य की नहीं, क्रिस्टोफर भाई की नहीं, ये परमेश्वर की आज्ञा है। परमेश्वर की आज्ञा में कोई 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 कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता प्यारो, कोई बहाना नहीं चल सकता। छह दिन प्रभु कहते हैं परिश्रम कर, सारा कामकाज कर, लेकिन संडे तुझे पवित्र मानना है। नहेम्याह तेरहवां अध्याय, वहां, अ, पंद्रहवीं आयत में लिखा है, नहेम्याह तेरह और पंद्रह, उन्हीं दिनों में मैंने यहूदा में कितनों को देखा जो विश्राम दिन को होदों में दाख रोते, पुलियों को ले जाते थे, गधों पर लादते थे। ओके, ये तरफ ध्यान दीजिए। नहेम्याह एक प्रभु का दास हो गया और उसके समय में उसने देखा, ये प्रभु का दास अगुआ देख रहा है, कुछ लोग संडे विश्राम दिन को काम कर रहे, बिजनेस कर रहे हैं, और उसने क्या किया? सत्रहवीं आयत, तब मैंने यहू, यहूदा के रईसों को डांट कर कहा, तुम लोग यह क्या बुराई करते हो? बोले बुराई करते हो। अगर हम संडे प्रभु को नहीं देते हुए दूसरे काम में लगाते वो समय, तो हम बुराई करते हैं। और प्रभु का दास कहता है, जो विश्राम दिन को क्यों अपवित्र करते हो? प्यारो, ये प्रभु का वचन है।
कुछ लोग कहते हैं ये तो भाई पुराने नियम की व्यवस्था थी ना, नए नियम में कहाँ ऐसी व्यवस्था है। नए नियम में भी हमने देखा शुरुआत की कलीसिया निरंतर मिलती रहती थी। संगति में हमने देखा वे लोग लौलीन रहते थे और प्रभु का वचन हमने शुरुआत में ही पढ़ा। प्रभु का वचन कहता है वो दिन आए, जब वो दिन को आता हुआ देखो तो प्रभु का वचन कहता है और अधिक किया करो, सिर्फ विश्राम दिन काफी नहीं, संडे टू संडे काफी नहीं, नए नियम में ये समय में तो हमें और अधिक मिलना है। हालेलुया, मिलते रहना है। ओके, सभोपदेशक चौथा अध्याय और नौवीं आयत हम पढ़े। संगति में बना रहना क्यों जरूरी है? सभोपदेशक चौथा अध्याय और नौवीं आयत अगर मिलता है तो हम साथ पढ़ेंगे। एक से दो अच्छे हैं क्योंकि उनके परिश्रम का अच्छा फल उन्हें मिलता है। हालेलुया। प्रभु नहीं कहता भाई आप एक अकेले अकेले जियो आत्मिक जीवन में चलेगा। प्रभु का वचन कहता है एक से दो भले। तो अकेला घर बैठकर दुआ करना काफी नहीं है। क्यों? क्योंकि प्रभु का वचन कहता है दो अच्छे हैं क्योंकि उनके परिश्रम का अच्छा फल मिलता है। जब आप संगति में आते हो, सबके साथ जुड़ते हो, प्रभु अच्छा फल आपको देगा। हालेलुया। दसवीं आयत, क्योंकि यदि उनमें से एक गिरे तो दूसरा उसको, संगति में आने का फायदा है। कभी आगे पीछे हो गए, घर अकेले अकेले आगे पीछे हुए, आपको कोई बोलने वाला उठाने वाला नहीं होगा। लेकिन जब आप संगति में आओगे, आप गिरते हो, निराश हो, चिंता में हो, बोझ में हो, तकलीफ में हो, कोई होगा जो आपको उठाएगा। हालेलुया। प्रभु के दास हो सकते हैं, कलीसिया के लोग हो सकते हैं, कोई भी। ये कलीसिया में ये आशीष से प्यारो, आपको जब आप कलीसिया में आते हो, जब गिरते हो, कोई ना कोई होगा जो आपको संभालेगा। किसी न किसी का प्रभु उपयोग करेगा आपको संभालने के लिए, आपको उठाने के लिए। हालेलुया। उसका मतलब अगर आप अकेले हो तो आप जब गिरते हो, गिरे ही रहोगे, कोई उठाने वाला नहीं होगा। ये कलीसिया का फायदा है। प्रभु का वचन कहता है उन्हें परिश्रम का फल मिलता है जो संगति में रहते हैं। ये संगति में रहने का फायदा है। अगर एक गिरता है तो दूसरा उसको उठा लेता है। और आगे प्रभु का वचन बहुत गंभीर बात बताता है, परंतु हाय उस पर जो अकेला होकर गिरे और उसका कोई उठाने वाला हाय अफसोस है उन पर जो अकेले चलना पसंद करते हैं, कलीसिया का महत्व नहीं समझते, क्योंकि अगर वे गिरते हैं उनको उठाने वाला कोई नहीं होगा। ये कलीसिया का बेनिफिट है, फायदा है, परिश्रम का फल मिलता है, संगति में आने का फायदा ये प्रभु फल देगा। दूसरा, अगर आप गिरते हो, विश्वास में कमजोर होते हो, पीछे हट होती है आपकी, कोई ना कोई होगा जो आपको संभालेगा। बारहवीं आयत, सभोपदेशक चार और बारह, यदि कोई अकेले पर प्रबल हो तो हो, मतलब जब कोई अकेला चलता है उसके ऊपर शैतान या तो परिस्थिति प्रबल हो सकती है, परंतु दो उसका सामना कर सकेंगे। हालेलुया। कलीसिया में रहने का फायदा है, सब साथ मिलकर आपके जीवन में आती हुई तकलीफ परेशानियों में आपके साथ खड़े रहेंगे, दुआ करेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे। हालेलुया। अकेले ऊपर कोई भी प्रबल हो सकता है, शैतान उसके जीवन में सफल हो सकता है, दुख तकलीफ आने पर वो निराश हो सकता है, गिर सकता है जब वो अकेला हो। लेकिन प्रभु का वचन कहता है जब दो हो तो वो उसका सामना कर पाएँगे। हालेलुया। संगति में रहने का फायदा है, आपके साथ कोई होगा जो आपके लिए प्रार्थना करेगा, कोई आपको प्रोत्साहित करेगा, कोई आपको सिखाएगा, कोई आपको गाइड करेगा। अकेला अकेला चल चल कर खड्डे में गिरता है, फिर पता चलता है वो यहाँ खड्डा था। जो कलीसिया में रहता है उसे खड्डे में गिरने से पहले कोई कह देता है यहाँ खड्डा है मत गिरना। हालेलुया। समझ में आया आपको? अकेले चलोगे ठोकर खा खा करोगे, लेकिन संगति में जब आप रहते हो, ये संगति का फायदा है, कोई भी परिस्थिति ना दुष्ट आत्मा आपके ऊपर प्रबल हो पाएगी। जो डोरी तीन तागे से बटी हो वह जल्दी नहीं टूटती। हालेलुया। मोस्टली ये मैरिज में यूज करते हैं, लेकिन सिर्फ मैरिज के लिए नहीं ये आया। प्रभु का वचन कहता है जो डोरी तीन तागे, गुजराती में ऐसा शब्द है त्रेवड़ी वड़ेली डोरी, मतलब जो डोरी में तीन धागे हैं वह इजीली नहीं टूटती, एक धागा टूट सकता है। तीन धागे कौन है? एक परमेश्वर है, एक आप हो और एक आपके साथ जुड़े हुए संगति के लोग हैं। हालेलुया। जब तीन धागे की डोरी होती है तब उससे कोई तोड़ नहीं सकता। हालेलुया। ये संगति का आशीष है। पहले मैंने क्या बताया, उनके परिश्रम का फल मिलता है, अच्छा फल। अगर कोई गिरता है तो उठाने वाला होता है, कोई उनके ऊपर प्रबल नहीं हो सकता जब वे संगति में होते हैं तब, क्योंकि वो सब मिलकर उनकी परिस्थिति, दुख या तकलीफ या तो शैतान के प्रहार का सामना कर सकते हैं। मत्ती अठारह और उन्नीस, चलिए हम पढ़े। मत्ती अठारह और उन्नीस।
फिर से मैं तुमसे कहता हूं, यदि तुम में से दो जन, अकेले भी, अकेले की बात नहीं करी परमेश्वर ने, प्रभु का वचन कहता है यदि तुम में से दो जन पृथ्वी पर किसी बात के लिए जिससे वे मांगे एक मन के हो, तो वह मेरे पिता की ओर से स्वर्ग में है, उनके लिए हो जाएगी। हालेलुया। कुछ प्रार्थना ऐसी है प्यारो, जब आप दो तीन चार कलीसिया मिलकर करोगे तब पिता की ओर से आपके लिए हो जाएगी। हालेलुया। ये संगति के लिए स्पेशल ब्लेसिंग प्रभु ने रखा है प्यारो। ये प्रभु की आज्ञा पर चलने वाले लोगों की ब्लेसिंग है। जो संगति को महत्व देते हैं उनके लिए स्पेशल ब्लेसिंग है। जब आप मिलकर कुछ बात के लिए मांगोगे आपके लिए वो हो जाएगा। हालेलुया। संगति में जब दो या उससे ज्यादा लोग मिलकर दुआ करते हैं, दुआ सुनने की प्रभु ने प्रॉमिस की है। हालेलुया। मत्ती अठारह और बीस, क्योंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर इकट्ठा होते हैं वहां मैं उनके बीच में होता हूं। हालेलुया। ये स्पेशल ब्लेसिंग है संगति की। जब प्रभु के लोग इकट्ठा मिलेंगे, प्रभु ने प्रॉमिस कर दी है जहां दो या उससे ज्यादा मिलेंगे मैं उनके बीच में मौजूद रहूंगा। हालेलुया। प्रभु ने घर के लिए प्रॉमिस नहीं करी, उसका मतलब ये नहीं घर में प्रभु आपके साथ नहीं रहते, लेकिन प्रभु की विशेष उपस्थिति जब उसके लोग साथ मिलते उनके बीच रहेगी, ये प्रभु की प्रॉमिस। इसमें हम कोई एक्सक्यूज नहीं निकाल सकते कि घर में भी प्रभु होता है, क्यों नहीं होता है? होता है, जरूर होता है प्रभु आपके साथ, लेकिन विशेष उपस्थिति की प्रॉमिस प्रभु ने कर दी है जब दो या उससे ज्यादा लोग इकट्ठा मिले। हालेलुया। यशायाह 58 और 13, यशायाह 58 और 13। आपको है ना नोट पेन लेकर आना है, समय कम होता है तो हम शायद आपको इतना टाइम न दे पाए कि आप बाइबल से निकालो, तो आप क्या कीजिए, रेफरेंस लिख लीजिए, है ना, आयत लिख लीजिए, घर जाकर स्टडी करो, घर जाकर और फिर से इस आयतों को आप पढ़ सकते हो। फिर से हम यशायाह 58 और 13 पढ़ते हैं, तेरहवीं आयत, यदि तू विश्राम दिन को अशुद्ध न करे, बस यहां तक हम पढ़ते हैं। प्रभु का वचन कहता है यदि तू विश्राम दिन को अशुद्ध न करे, अर्थात मेरे उस पवित्र दिन में अपनी इच्छा पूरी करने का यत्न न करे। अब क्या ब्लेसिंग है, चौदहवीं आयत, ध्यान से सुनिए। प्रभु कहता है अगर तू संगति के महत्व को बनाए रखेगा, वो दिन जो संगति का है, चाहे वो रविवार हो या और कोई, तू उसे अलग करेगा तो क्या आशीष मिलेगी? चौदहवीं आयत, तो तू यहोवा के कारण सुखी होगा और मैं तुझे देश के ऊंचे स्थानों पर चलने दूंगा। मैं तेरे मूल पुरुष याकूब के भाग की उपज से तुझे खिलाऊंगा, क्योंकि यहोवा ही के मुख से ये वचन निकलता है। हालेलुया, हालेलुया। ये प्रभु की प्रॉमिस है वो लोगों के लिए जो संगति में आने के लिए कष्ट उठाते हैं। एक पास्टर साहब की गवाही मैं सुनता था, हम, अ, अ, पास्टर साहब के बारे में बात कर रहे थे। वो, अ, एक जीवन में ऐसे दौर से होकर गुजरे, बहुत ही कठिन दौर था उनका, और उनको, अ, अ, बैक में ऐसी तकलीफ हुई, वो एकदम पथारीवश हो गए, वो खड़े नहीं हो पा रहे थे और उनको डॉक्टर ने स्ट्रिक्टली बोला था आपको पथारी से खड़ा नहीं होना है, अगर हुए तो पता नहीं कितने महीने निकल जाएंगे आपको खड़े होने में, कोई गारंटी नहीं है। अभी भी आप बहुत रिस्क पर हो, बहुत ही जोखिमी स्टेज से होकर गुजर रहे हो, आपको हंड्रेड परसेंट रेस्ट करना है। पास्टर, पासवान ऐसी सिचुएशन में आ गए कि उनको पथारी से खड़ा नहीं होना है, डॉक्टर ने स्ट्रिक्टली मना कर दिया है। लेकिन प्रभु के वो दास की वो बात से मुझे बहुत प्रोत्साहन मिला। उनके बारे में कलीसिया के लोग बता रहे थे, ऐसे समय में जब डॉक्टर उनको हंड्रेड परसेंट बेड रेस्ट लेने का कहा, कहा था, वे एवरी संडे बिस्तर में सोते हुए चर्च को अटेंड करते थे। हालेलुया। वो पथारी में चर्च में उनके लिए बिस्तर लाया जाता था, पथारी बिछाई जाती थी और पथारी में सोते सोते चर्च के अंदर बैठकर सोते हुए लेटे हुए वो पूरा चर्च अटेंड करते थे। लेकिन उन्होंने चर्च में आना बंद नहीं किया और उसकी आशीष प्रभु ने दी। जो डॉक्टर ने उनको बो-, बोला था पता नहीं आप खड़े हो पाओगे नहीं हो पाओगे, वो ही प्रभु, वो ही डॉक्टर के स्टेटमेंट को प्रभु ने गलत ठहराया, प्रभु ने उनको चंगा किया। आज एकदम ठीक है, अच्छे चंगे भले प्रभु की आराधना करते हैं। हालेलुया, हालेलुया। एकदम नॉर्मल है आज, पता नहीं वो सब तकलीफ कहाँ हो, कहाँ गायब हो गए। परमेश्वर की उपस्थिति में छुटकारा है। जहां परमेश्वर है उजियाला है, वहां अंधेरा नहीं रह सकता। अंधेरे को रहना इसलिए तो उजियाले के पास नहीं आने देता। उसे पता है जब अगर मेरा परमेश्वर का ये बेटा बेटी उजियाले में चले गए, उजियाले के नजदीक चले गए, तो मुझे खाली करना पड़ेगा। परमेश्वर की पर उपस्थिति में प्यारो छुटकारा है। वे पथारी में लेटे लेटे, वो पेन में, दर्द में, तकलीफ में एकदम डिपेंडेंट रहना पड़ता था, कोई उनको सहारा दे तब वे वहां आ पाते होंगे, तकलीफ झेली, लेकिन चर्च नहीं छोड़ा, संगति नहीं छोड़ी। प्रभु ने उनके विश्वास को सम्मानित किया, प्रभु ने उनको हंड्रेड परसेंट हीलिंग दी। हालेलुया। मेरा एक दोस्त, मैं उससे हमेशा देखता था जब मैं बीएससी में था, वो कभी संडे स्टडी नहीं करता था। देखिए, मैं ये नहीं कहता कि आप संडे कुछ भी ना करो, एटलीस्ट संगति के टाइम को प्रभु को दो, बाकी के टाइम को आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हो। वो संडे मैंने देखा कभी नहीं पढ़ता था। वो जब भी मैं उससे पूछूं कि इवन नेक्स्ट डे एग्जाम रहती हो, मान लो मंडे एग्जाम है, तो भी वो संडे नहीं पढ़ेगा, जो भी पढ़ना है वो सैटरडे तक पढ़कर फिनिश कर देगा। मैं उससे पूछता था तुझे चिंता नहीं होती, फिक्र नहीं होती? वो एकदम बिंदास खुशी से बोलना मुझे कुछ नहीं फिक्र होती थी। एवरी एग्जाम में हमेशा मुझसे वो अव्वल, अव्वल रहा, मुझसे वो आगे रहा। मैं संडे तक, संडे भी पढ़ता रहता, सुबह दो बजे उठता, शाम को शाम हो जाती, रात होता, बैठे बैठे गड़गड़ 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 पढ़ता ही रहता। और जब मैं दूसरे दिन उससे मिलूं, मुझे आश्चर्य रहता होता, ताजुब होता जब वो बोलता मैंने तो कुछ नहीं पढ़ा कल। लेकिन जब रिजल्ट आता तब उसके मार्क्स हमेशा ज़्यादा ही रहते, क्योंकि ये प्रभु की प्रॉमिस जुड़ी हुई है। हालेलुया। वो अपनी प्रॉमिस को पूरा करने वाले खुदा है। प्रभु का वचन कहता है अगर तू मेरी संगति को महत्व देगा तो बोले तू सुखी होगा। अरे बोलिए ना, तू सुखी होगा। दूसरा प्रभु का वच, प्रॉम-, प्रभु की प्रॉमिस से देश के ऊंचे स्थान पर चलने दूंगा। हालेलुया। बोलिए देश के ऊंचे स्थान पर चलने दूंगा। तीसरी प्रॉमिस, ऊपर से मैं तुझे खिलाऊंगा। बोलिए मैं तुझे खिलाऊंगा। प्रभु आपको खिलाएगा। हालेलुया। प्रभु आपको सुखी करेगा। प्रभु आपको गिरने नहीं देगा। प्रभु आपको उठाएगा। प्रभु आपको ऊंचे स्थान पर रखेगा। प्रभु आपको खिलाएगा। प्यारो, आप फिक्र नहीं करिए। संडे के लिए संगति में आना आ-, आऊंगा तो जॉब चली जाएगी, तो मेरे बॉस ना बोल देंगे तो, अरे आपके बॉस नहीं खिलाते, बॉस के भी बॉस जो स्वर्ग में वो आपकी चिंता कर, वो आपको खिलाएंगे। Hallelujah, hallelujah. अगर वो बॉस की इच्छा नहीं तो आपके बॉस भी आपकी संडे की छुट्टी मंजूर, मंजूर करके आपको रखेंगे। हालेलुया। मैंने अनुभव किया इसलिए मैं बोल रहा हूं। सब गवाही देने का समय नहीं है प्यारो। प्रभु कहता है तू सुखी होगा, तुझे उठाऊंगा, तुझे खिलाऊंगा। उल्टा अगर आप संगति को महत्व नहीं देते, समाधान करते हैं, इवन विश्वास में होने पर भी आप दुखी रहोगे, आप नीचे ही गिरे रहोगे।
खाने के लिए आपको खुद फिक्र करनी पड़ेगी, क्या खाए क्या पिए, कैसे कर्जा भरे, कैसे किराया भरे, कैसे ईएमआई भरे। अब आखिरी डेट आ, आ गई है। ये सब आपको करना पड़ेगा, क्योंकि ये चाबी प्रभु ने दे दी है आशीषों का लॉक खोलने की, लेकिन आपको ये चाबी नहीं घुमानी, तो आप अपनी रीति से प्रयत्न करें, फिर आपको करनी है व्यवस्था। प्रभु ने ये जरिया दिया है सुखी होने का, ये आसान रास्ता है। संडे के लिए सेक्रीफाइस करके प्रभु के चरणों में आना, संगतियों के लिए सेक्रीफाइस करके प्रभु के चरणों में आना, वो आसान रास्ता है। कुछ भी गवाना पड़े, लेकिन जब आप सेक्रीफाइस करके बलिदान देकर संगति में समाधान नहीं करोगे, प्रभु की जिम्मेदारी होगी आपको सुखी करने की। हालेलुया। प्रभु की जिम्मेदारी होगी उठाने की, प्रभु की जिम्मेदारी होगी खिलाने की। हालेलुया। आखिरी कुछ बात है, एक्सोडस निर्गमन सोलह अध्याय चौथी आयत, निर्गमन सोलह और छह। तब यहोवा ने मूसा से कहा, देखो मैं तुम लोगों के लिए आकाश से भोजन वस्तु बरसाऊंगा। अगर नहीं मिलता आप ध्यान से सुनिए। ये वो समय था प्रभु के लोग रेगिस्तान से होकर गुजर रहे थे, कुछ खाने पीने को उनके पास नहीं था, उनको वचन के देश में जाना था और ये रास्ता बहुत कठिन था, कुछ भी नहीं था खाने पीने को। तब प्रभु ने कहा, मैं आपके लिए स्वर्ग से भोजन बरसाऊंगा। वो भोजन का क्या नाम था बच्चों? मन्ना, है ना। प्रभु स्वर्ग से मन्ना को बरसाया करता था। प्रभु का ये वचन था, प्रतिदिन आपको भोजन इकट्ठा करना है। पांचवी आयत ध्यान से पढ़िए। और ऐसा होगा कि छठवें दिन वह भोजन और दिनों से दूना होगा। प्रभु ने क्या बताया? छठवें दिन, बोले छठवें दिन। एवरी डे मान लो एक किलोग्राम प्रभु दिया करता था, तो प्रभु ने बोला छठवें दिन मैं तुम्हें दो केजी दूंगा, डबल दूंगा मन्ना। क्यों? इसलिए जो कुछ वे उस दिन बटोरे उससे तैयार करके रखे, ताकि उनको क्या करना पड़े, विश्रामवार को बटोरना न पड़े। उसने उनसे कहा, यह तो वही बात है जो यहोवा ने कही, विश-, क्योंकि कल पर, परम विश्राम अर्थात यहोवा के लिए पवित्र विश्राम होगा। प्रभु का दास कहता है, इसलिए तुम्हें ये जो डबल मिलता है उसको संभाल कर रखना है। ओके, ट्वेंटी सिक्स आज छब्बीसवीं आयत, छह दिन तो तुम उससे बटोरा करोगे, परंतु सातवां दिन विश्राम का दिन है, उससे, उसमें वह न मिलेगा। प्रभु ने क्या बोला, ध्यान से सुन लीजिए। छठवें दिन आपको डबल मिलेगा मन्ना, और छब्बीसवीं आयत कहती है सातवें दिन विश्रामवार के दिन आपको प्रभु के लिए अलग करना है, उसके साथ संगति करनी है। वो दिन आपको बटोरना ना पड़े, इसलिए मैं छठे दिन आपको डबल दूंगा, सातवें दिन नहीं दूंगा, सातवें दिन नहीं दूंगा। 27 आयत, निर्गमन 16 और 27। तो अभी लोगों में से कोई कोई सातवें दिन भी बटोरने के लिए बाहर गए, परंतु उनको, परंतु उनको, उनको कुछ ना मिला। हम में से, हम में से भी कई लोग हैं जो सातवें दिन बटोरने जाते हैं। क्या करूं, मजबूर है पास्टर, बटोरिए कुछ नहीं मिलेगा, लाइए, लाकर भी वो टिकेगा नहीं, क्योंकि उसके ऊपर प्रभु की आशीष नहीं होगी। लेकिन वो लोग स्मार्ट है जो कहते हैं मैं संडे नहीं जाऊंगा, क्योंकि ये नियम को जानते, अगर वे संडे प्रभु की आराधना के लिए अलग करते, बटोरने नहीं जाते, कामकाज के लिए नहीं जाते, वो छह दिनों में प्रभु भरपाई कर देगा। छह दिनों में ही संडे का इंक्लूड करके प्रभु आपको दे देगा। हालेलुया। ताकि आपको छठवें दिन ना जाना पड़े बटोरने के लिए। आमीन, हालेलुया। अगर छठवें दिन हम जाते हैं, हम मूर्ख हैं। स्मार्ट वो लोग हैं जो छठवें दिन बोलते हैं मैं तो प्रभु की आराधना के लिए जाऊंगा, मैं तो प्रभु संग, प्रभु की संगति के लिए जाऊंगा। वो वेट करते ऐसी जॉब मिले ताकि स-, अ, सातवें दिन प्रभु की आराधना के लिए वो निकाल पाए। भले वो जॉब में 2000 कम मिल रहे, लेकिन वो इससे जुड़ी हुई प्रॉमिस को जानते हैं, भले 2000 कम मिलेंगे, लेकिन वो पैसों के ऊपर प्रभु की आशीष होगी, वो पैसे कभी कम नहीं होंगे। हालेलुया। प्रभु ने कहा छठवें दिन मानना डबल मिलेगा, ताकि सातवें दिन आपको मानना बटोरने न जाना पड़े। सातवें दिन आप प्रभु की संगति में रहा करो। हालेलुया। प्यारो प्रभु से कहे, प्रभु मुझे सातवें दिन संगति में आना है, मैं सातवें दिन मन्ना बटोरने के लिए नहीं जाऊंगा, क्योंकि तू मुझे बाकी के दिनों में ही दे देगा। हालेलुया। सातवें दिन का मुझे बटोरने नहीं जाना है, सातवें दिन मैं अलग करूंगा आपकी संगति के लिए, आपके चरणों में आने के लिए। कीमत चुकानी पड़े, जॉब पर मुझे कहना पड़े, छुट्टी अप्लाई करनी पड़े, बॉस चार प्रस्ताव, कुछ बात नहीं प्रभु मैं करूंगा, क्योंकि मैं जानता हूं इसके पीछे आशीष जुड़ी है। हालेलुया। अगर आप सातवें दिन बटोर में, बटोरने नहीं जाते, ये प्रभु की प्रॉमिस है, छह दिन में वो आपको भरपाई करके दे देगा। हालेलुया।
आखिरी कुछ बात है, हमारे मोटिव्स क्या होने चाहिए, हमारे इरादे क्या होने चाहिए जब हम संगति में आते हो। ओके, बाइबल बंद कर दीजिए, अब सब बात मैं पढ़ने के लिए नहीं कहूँगा। जैसे हमने प्रेरितों के काम दो और फोर्टी टू में पढ़ा, वे लोग जब संगति में आते थे वो शिक्षा पाने के लिए आते थे। बोले शिक्षा पाने के लिए, रोटी तोड़ने मतलब प्रभु भोज के लिए, बोलिए प्रभु भोज के लिए, प्रार्थना करने में वे लौलीन रहते थे। संगति में जब आते हो आपके ये मकसद होने चाहिए कि मैं प्रभु की शिक्षा पाऊंगा, न सिर्फ मेरी जरूरतों को लेकर मैं प्रभु के पास आऊं, उसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन आपका फोकस यही नहीं रहना चाहिए प्रभु कुछ मिल जाए वो काफी है। नहीं, आपको सीखने के लिए आना है। आमीन। आपको दुआ के लिए आना है, आपको प्रभु भोज के लिए आना है। अ, सभोपदेशक पांच और एक में प्रभु का वचन कहता है, जब तू परमेश्वर के भवन में आए तब सावधानी से चलना, सुनने के लिए समीप जाना मूर्खों के बलिदान चढ़ाने से अच्छा है। क्यों आऊं मैं चर्च में? सुनने के लिए। Hallelujah, hallelujah. प्रभु चाहता है कि जब हम कलीसिया में आए तब हम सुने। हमारी प्रायोरिटी, हमारी अग्रिमता, हमारा मकसद, हमारा हेतु ये होना चाहिए, मैं जब कलीसिया में आऊं प्रभु की शिक्षा को पाकर जाऊं, कुछ सीख कर जाओ, कुछ सुन कर जाओ। प्रभु का वचन कहता है अब सभोपदेशक पांच और दो में, बातें करने में उतावली न करना, प्रभु की भय, प्रभु का भय मानते हुए उसकी उपस्थिति में आए। रोमियो एक और ग्यारह में प्रभु का दास कहता है, क्योंकि मैं तुमसे मिलने की लालसा करता हूं कि मैं तुम्हें कोई आत्मिक वरदान दूं। प्रभु का दास कहता है मैं तुमसे मिलना चाहता हूं, और जब हम संगति करेंगे तब क्या होगा? मैं तुम्हें आत्मिक वरदान दूंगा। हालेलुया। जब आप प्रभु के चरणों में उसकी संगति में आते हो, प्रभु के दास को, दासों से जुड़कर आप प्रभु की आराधना करते हो, प्रभु आपके अंदर वरदानों को भरते हैं। हालेलुया। प्रभु आपको गिफ्ट से भरते हैं प्यारों। प्रभु का वचन कहता है कलुषियों तीन और सोलह में, जब आप इकट्ठा होते हो तब क्या करो? एक दूसरे को सिखाओ, चिताओ, अ, भजन और स्तुति गान, आत्मिक गीत गाओ। क्या करना है हमें? मिलकर सिखाना है। बोले सिखाना है, चिताना है। चिताना मतलब चेतावनी देना। आगे कहता है आत्मिक गीत गाओ, मतलब प्रभु की आराधना करनी है। इब्रानियों दस और चौबीस में कहता है प्रेम और भले कामों में उकसाने के लिए एक दूसरे की चिंता किया करो। क्या करना है जब हम मिले तब हमें एक दूसरे की चिंता करनी है, है ना? को आप एक दूसरे, आप एक परिवार हो प्यारो, आप आत्मिक परिवार हो। कोई दुख में, तकलीफ में, बीमार है, एक दूसरे के लिए एटलीस्ट प्रार्थना करे, एक दूसरे के लिए प्रोस-, एक दूसरे को प्रोत्साहन दीजिए। हम में से कुछ लोग ऐसे एक, एक मौका ढूंढते हैं, ये ध्यान रखते हैं कब वो जिसको नहीं चाहते उसके ऊपर तकलीफ आए, और जब उनके ऊपर तकलीफ आती इतने खुश हो जाते वो दिन वो सबसे ज्यादा खुश होते हैं। नहीं प्यारो, हम एक परिवार है। ये हाथ में दर्द होता है तो पैर डांस नहीं करने बैठता, लेकिन कलीसिया में ऐसा है, हाथ में दर्द होता है पैर डांस करता है। एक परिवार में तकलीफ आती है दूसरा खुश होता है। ये, ये ही दाव की थी। नहीं प्यारो, हम परिवार है। प्रभु का वचन कहता है एक दूसरे की चिंता करो, एक दूसरे की उन्नति के कारण बनो। आप जब मिलते हो ट्राई करें, प्रयत्न करें कि आप दूसरे के लिए उन्नति का कारण बने। तोड़ मत डाले किसी को, प्रोत्साहित करें, उत्तेजन दीजिए, दुआ करिए। ये हमारा काम है जब हम मिलते हैं तब प्यारो, ये प्रभु की इच्छा है, जब हम मिले तब हम ये करें। तो प्यारो, आज हमने देखा कि जब हम संगति में आते हैं, ढेर सारे आशीषों को प्रभु ने बोला है। फिर से वो आशीषों को दोहराते हैं। प्रभु का वचन कहता है परिश्रम का फल मिलेगा। प्रभु का वचन कहता है एक गिरेगा दूसरा उसको उठाएगा। प्रभु का वचन कहता है कलीसिया में संगति में जो लोग रहता है रहते कोई उनके ऊपर प्रबल न हो पाएगा, वो एक साथ मिलकर तकलीफ, प्रश्नों और दुष्ट आत्माओं से लड़ेंगे, क्योंकि डोरी जो तीन तागे से बधी हुई है वो जल्दी टूट, टूटती नहीं। प्रभु का वचन कहता है दो जन मांगेंगे मैं सुनूँगा। स्पेशल प्रॉमिस है प्रभु की, जब हम संगति में मिलकर दुआ करेंगे, प्रभु ने, प्रभु की प्रॉमिस जुड़ी है, जुड़ी हुई है, जहां दो जन मांगेंगे मैं उनकी बात को, दुआ को सुनूँगा। मत्ती 18:20 में हमने देखा दो तीन इकट्ठा होंगे वहां मेरी उपस्थिति होगी। ये प्रभु की प्रॉमिस है, जहां प्रभु के लोग संगति के लिए इकट्ठा मिलेंगे वहां प्रभु की मौजूदगी होगी। हालेलुया। प्रभु का वचन हमने देखा, अगर हम संडे को काम न करते हुए उसको पवित्र मानते, अलग करते, प्रभु कहता है तू सुखी होगा, तुझे मैं उठाऊँगा और तुझे मैं खिलाऊँगा। हालेलुया। हमने देखा प्रभु ने प्रॉमिस दी थी अपने लोगों को, सातवें दिन आपको बटोरना नहीं है, छह दिन में, छठवें दिन मैं आपको डबल दे दूँगा। अगर संगति के लिए आप सेक्रीफाइस करते हो, 2000 कम कमाते हो, फिक्र मत करो, छह दिन में प्रभु आपको पूरा करके दे देगा। हालेलुया। आए अपने स्थान पर खड़े हो जाए प्यारो। जो भी बात आपने सीखी है उसको लेकर प्रभु के चरणों में जाइए। प्रभु से कहिए कि प्रभु मुझे संगति के महत्व को आज समझने का आपने अवसर दिया, धन्यवाद। प्रभु ये आपकी आज्ञा है, आपने कहा विश्राम वार को, विश्राम दिन को पवित्र मानना।
प्रभु ये आपकी आज्ञा है। इब्रानियों में आपका वचन कहता है जब वो दिन को आता हुआ आप देखो इकट्ठा मिलना बंद ना करो, लेकिन प्रभु का वचन कहता है और भी मिलते रहो, ज्यादा मिलते रहो। प्रभु से कहे प्रभु मुझे तू अनुग्रह दे कि मैं कोई भी बहाना ना बनाऊं। तू संगति को अलग रीति से देखता है, कलीसिया को इकट्ठा, एक, इकट्ठे मिलने को अलग रीति से देखता है और उसके अलग ब्लेसिंग है जो मैं घर पर बैठकर कभी नहीं पा सकूंगा। प्रभु, प्रभु तू मुझे अनुग्रह दे कि मैं संगति का महत्व कभी भी कम ना आंकूं। प्रभु आप में से किसी ने संगति में आने के विषय में लापरवाही बरती है, कॉम्प्रोमाइज किया, समाधान किया, लाइटली लिया, बहाने बनाए, प्रभु से कहे प्रभु, प्रभु तू मुझे क्षमा कर, प्रभु तू मुझे माफ कर। आपने कई आशीषों को गवाया है प्यारो, कई चाबी आशीषों की प्रभु ने दी, लेकिन आपने वो चाबी हाथ में नहीं पकड़ी। प्रभु से कहिए प्रभु तू मुझे अनुग्रह कर, मुझ पर अनुग्रह कर कि मैं संगति के महत्व को, रविवार के महत्व को जान लूं, उसे मेरे जीवन में अपना लूं प्रभु। और तेरे वचन के अनुसार प्रभु तू जैसे चाहता है इस बात को मेरे जीवन में अमल में लाओ प्रभु। कहीं पर संगति में आने को लेकर, रविवार को चर्च में आने को लेकर, ऑनलाइन बाइबल स्टडी में जुड़ने को लेकर, चर्च की दुआ में जुड़ने को लेकर, संडे स्कूल के बच्चे आपने बच्चों की जो संगति है उसमें जुड़ने को लेकर लापरवाही बढ़ती है, प्रभु से कहे प्रभु तू मुझे क्षमा कर, प्रभु तू मुझे माफ कर, लेकिन आज से प्रभु तू ये अनुग्रह दे, इस बात को मैं गंभीरता से लूं। आए प्रार्थना करें। प्यारे पिता हम धन्यवाद देते हैं, आज जो बात आपने हमें सिखाई, मुझे सिखाई, मुझे अलर्ट रहना है, अवेयर रहना है। कभी भी मैं और हम प्रभु संगति के महत्व को कम न माने, कभी भी हम बहाने बनाकर प्रभु बाड़े से दूर न जाए, क्योंकि शैतान यही चाहता है कि हम बाड़े से बाहर जाए और वो हम पर हमला करे। प्रभु, प्रभु हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम में, मुझ पर प्रभु, हमारे एक आपके दासों के ऊपर प्रभु, हमारे परिवारों के ऊपर, कलीसिया की भेड़ों के ऊपर, उनके परिवारों के ऊपर आप यह अनुग्रह होने दो प्रभु कि हम कभी भी बाड़े से बाहर न जाए प्रभु। शैतान हमारे जीवन में काम करने न पाए, कोई भी बहाना बनाकर प्रभु हमें संगति से दूर न ले जाए। यीशु मसीह के नाम में प्रभु आप ये अनुग्रह पर होने दीजिए प्रभु। प्रभु यीशु के नाम में प्रभु ये आपकी आज्ञा है। आपने कहा विश्राम दिन को पवित्र मनाना, ये आपकी आज्ञा है प्रभु। हम परमेश्वर अलग-अलग आज्ञा को पालते, उसके अनुसार करते, उसको महत्व देते हैं। लेकिन जैसे दूसरी आज्ञा है वैसे ही ये भी आपकी आज्ञा थी प्रभु। ये आज्ञा को हमने ठुकराया है। आप मुझे और हमें माफ करें प्रभु, हमें क्षमा करें। आपका वचन इकट्ठा मिलने के लिए, लिए कहता है, हमने परमेश्वर इकट्ठा मिलना बंद किया, कई बार समाधान किया प्रभु, आप हमें माफ करें। जहां कहीं भी किसी ने भी समाधान किया हो प्रभु, मैं माफी मांगता हूं, क्षमा मांगता हूं यीशु मसीह के नाम में। आप मुझे और हम सबको क्षमा करो प्रभु। लेकिन आज हम प्रार्थना करते हैं संगति के महत्व को प्रभु, रविवार के महत्व को प्रभु, बाइबल स्टडी के महत्व को प्रभु, किड्स स्कूल के महत्व को प्रभु, कलीसिया की दुआ के, दुआ की जो संगति है उसके महत्व को हम परमेश्वर समझ पाए प्रभु और उसको गंभीरता से ले पाए प्रभु। ऐसा अनुग्रह होने दीजिए, क्योंकि संगति में जो ब्लेसिंग है वो आज हमने देखे प्रभु। अकेले रहने में कोई ब्लेसिंग नहीं है प्रभु। अकेले रहना मतलब शैतान का आसान शिकार प्रभु। आप, आपका वचन ये सिखाता है प्रभु, हमें अनुग्रह दीजिए प्रभु कि हम संगति में बने रहे यीशु मसीह के नाम में प्रभु। यीशु मसीह के नाम में कोई भी संगति में बने रहने के लिए परमेश्वर चाहता है, लेकिन शैतान उनको संगति से दूर ले जा रहा है। शैतान ने कोई भी ऐसा काम किया है किसी जीवन में, आज शैतान के उस हरेक कामों को प्रभु के इन लोगों के जीवन से हम निष्फल करते हैं। उनको संगति में आने के लिए यीशु मसीह के नाम में उनके जीवन में द्वार खुल जाए और वे संगति में आने पाए। जो लोगों को शैतान ने संगति से दूर रखा है, कलीसिया से दूर रखा है, यीशु मसीह के नाम से उनको कलीसिया में आने से रोकने वाली शैतान की हर एक कुयुक्तियों, योजनाओं, किसी भी बहाना है, किसी भी शैतान की योजना है, उसे हम तोड़ देते, निष्फल कर देते यीशु मसीह के नाम में। यीशु मसीह के नाम में कोई भी कलीसिया से दूर गया है, कलीसिया से शैतान किसी भी भेड़ को दूर ले गया है, शैतान के उस कामों को हम निष्फल करते, निष्फल करते हैं, निष्फल करते हैं। गलत शिक्षा को हम निष्फल करते हैं और यीशु मसीह के नाम से उनको आज्ञा देते हुए कलीसिया में आए, यीशु मसीह के नाम, नाम से उनके लिए कलीसिया में आने के द्वार खुल जाए, खुल जाए, खुल जाए यीशु मसीह के नाम में। प्रभु हम सभी को अनुग्रह दीजिए, हम संगति में बने रहे प्रभु, संगति से दूर न जाए प्रभु। ये बात को गंभीरता से लेने के लिए अनुग्रह दीजिए, ताकि जो ब्लेसिंग जुड़ी हुई है प्रभु संगति में आने के द्वारा, वो ब्लेसिंग को हम पाए। यीशु मसीह के नाम से हमारी ये दुआ है, आप कबूल करें प्यारे खुदा प्रभु यीशु के नाम में, आमीन। प्लीज बैठ जाए, आंखें बंद रखेंगे।
अगर आप में से कोई बीमार है, तकलीफ में, प्रश्नों में, दुख में, तो आप अपने स्थान पर खड़े हो जाए। आपकी कोई भी ज़रूरत है, हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं प्यारो। आप अपने स्थान पर खड़े हो जाए। कोई दुष्ट आत्मा से पीड़ित है, कहीं पर कर्जे, कर्जे से आप जूझ रहे हो, आपकी पैसों की ज़रूरत को लेकर यहाँ पर आए हो, कोई बीमार है, आप, आप जहीं, जहाँ कहीं शरीर में पेन, दर्द अनुभव कर रहे हो, वहाँ अपना हाथ रखिए और आपकी आस्था परमेश्वर के ऊपर रखिए, किसी मनुष्य के ऊपर नहीं। परमेश्वर को कहिए, प्रभु यीशु तू मुझे छुड़ा, प्रभु यीशु तू मेरी जरूरत को पूरा कर। आपकी जो भी जरूरत है प्यारो, यीशु के पास मांगे प्यारो। यीशु आपकी जरूरत को पूरा करेगा, यीशु आपकी जरूरतों को पूरा करेगा। आज जैसे हमने सीखा, प्रभु ने प्रॉमिस दे दी है, जहां दो या तीन मेरे नाम से इकट्ठा होंगे उनके बीच मेरी उपस्थिति निश्चय होगी। प्रभु की ये स्पेशल प्रॉमिस है आपके लिए, क्योंकि आप कलीसिया में आए हो, आप यहाँ पर आए हो, उसको सम्मान आपने दिया है। प्रभु की उपस्थिति यहाँ है और जहां उजियाला है वहां अंधेरा नहीं रह सकता। प्रभु की उपस्थिति में छुटकारा है प्यारो। आप उसके पास अपने हाथों को फैलाकर अपनी जरूरतों को ले जाए। अगर आपकी शादी को लेकर प्रश्न है प्यारो, आप कहिए प्रभु से कि प्रभु तू मेरी शादी के लिए द्वार खोल दो। आपकी पढ़ाई में आप कोई भी दिक्कतों का सामना कर रहे हो, याद नहीं रहता, खड़े हो जाए, प-, प्रभु से ज्ञान मांगे। प्रभु का वचन याकूब की पत्री दो और पांच में कहता है, अगर कोई भी ज्ञान में अपूर्ण है आप मांगो, आपको वो देगा प्यारो। कहिए प्रभु से, प्रभु तू मुझे ज्ञान दे, प्रभु तू मुझे बुद्धि है, बुद्धि दे। कोई जॉब को लेकर स्ट्रगल कर रहे, खड़े हो जाए जॉब के लिए, कहिए प्रभु तुम मेरी जॉब के लिए द्वार खोल दे। प्रभु आपके लिए द्वार खोलेगा। प्रभु का वचन है आपके लिए, जो संडे को प्रभु की उपस्थिति में आयो, प्रभु की प्रॉमिस आपके लिए है, तू सुखी होगा। हालेलुया। सुख आपका अधिकार है प्यारो, सुखी होना आपका अधिकार है। प्रभु की ओर से मिली हुई आपके लिए प्रॉमिस है, आप सुखी हो, वो प्रभु की ओर से मिली हुई प्रॉमिस है। प्रभु आपको सुखी देखना चाहता है क्योंकि आपने संगति में आना पसंद किया। अगर आपके जीवन में कोई भी दुख है, आप मांगे प्रभु से, प्रभु मेरे जीवन में से ये दुख को, दर्द को, तकलीफ को दूर करिए। कोई भी भय आपको सता रहा है, भविष्य को लेकर, परिवार को लेकर, बच्चों को लेकर, भय प्रभु की ओर से नहीं होता, डर प्रभु की ओर से नहीं होता, वो शैतान की ओर से है। प्रभु ने हमें भय की आज्ञा नहीं दी है। इनसिक्योरिटी फील कर रहे हो प्यारो, आपको लग रहा है क्या होगा क्या नहीं होगा, मेरा जीवन आगे जाकर कैसा बनेगा, इनसिक्योरिटी फील कर रहे हो, हाथ उठाए और कहे प्रभु मैं तेरे ऊपर भरोसा करता हूं, प्रभु तूने मुझे भय की आत्मा नहीं दी है। प्रभु भय की आत्मा से आपको आजाद करेगा। जो भी तकलीफ है, प्रश्न है, समस्या है, खड़े होकर मांगिए, मांगिए, मांगिए प्यारो। प्रभु चाहता है जब आपने उसे सम्मानित किया, उसकी संगति में आकर प्रभु आपको सम्मानित करे, प्रभु आपकी ओर देखे, आपकी सुने, आपको छुटकारा दे। हालेलुया।
प्यारे पिता, हम यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आते हैं। प्रभु, आपने प्रॉमिस दे रखी है उन लोगों के लिए जो विश्रामवार को पवित्र मानेंगे, संडे आपके चरणों में आएंगे, संडे आपके भवन में बैठेंगे। प्रभु, प्रभु आपने प्रॉमिस दे दी है, उनके बीच आपकी उपस्थिति होगी। प्रभु आपने प्रॉमिस दे रखी है, उनकी दुआओं को मैं सुनूंगा। प्रभु आपने प्रॉमिस दे रखी है, वे सुखी होंगे, उनको आप उठाओगे, उनको आप खिलाओगे, उनकी जरूरतों को पूरा करोगे। आज उस प्रॉमिस के आधार पर इन हर एक जीवनों से हर एक शैतान के कामों को यीशु मसीह के नाम से हम तोड़ते हैं। हर एक दुख, तकलीफ, बीमारी, कर्जा लाने वाली दुष्ट आत्माओं को ये जीवनों से हम बांधते हैं यीशु मसीह के नाम से। उनके हर एक प्रभाव को इस जीवनों से हम तोड़ते हैं और इन प्रभु के लोगों को यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हम मुक्त करते हैं, मुक्त करते हैं, मुक्त करते हैं। Be free in Jesus name. यीशु मसीह के नाम से दुष्ट आत्मा इनको छोड़कर, इनके परिवारों को छोड़कर दूर हो जाए। हर एक दुख, दर्द, तकलीफ, बीमारी, पीड़ा दूर हो जाए। खर्चा दूर हो, खर्चे के बंधन को हम तोड़ते हैं यीशु मसीह के नाम से। कोई भी श्राप इन जीवनों के ऊपर हो, वो श्राप को हम तोड़ते हैं, तोड़ते हैं, तोड़ते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। जॉब के लिए द्वार खुल जाए, पढ़ाई में वे बरकत पाए, अच्छी याद शक्ति की आशीष हम घोषित करते हैं यीशु मसीह के ना-, नाम में। हायर स्टडीज से हम अपने बच्चों को ब्लेस करते हैं यीशु मसीह के नाम से। भय, डर दूर हो यीशु मसीह के नाम में। यीशु मसीह के नाम से डिप्रेशन दूर हो जाए, हड-, हड्डियों में, जोड़ों में कोई भी दूर हो, दर्द हो, दूर हो जाए यीशु मसीह के नाम में। जो परिवारों को शैतान तोड़ने के लिए काम कर रहा है, जो परिवारों में झगड़े हैं, झगड़े करवाने वाली दुष्ट आत्माओं के ऊपर यीशु मसीह के नाम से अधिकार लेते हैं। झगड़े करवाने वाली दुष्ट आत्माएं, अशांति लाने वाली दुष्ट आत्माएं, हस्बैंड वाइफ, माँ बाप बच्चों के बीच झगड़े करवाने वाली दुष्ट आत्माएं हमारी कलीसिया की भेड़ों के जीवनों से दूर हो यीशु मसीह के नाम में, दूर हो यीशु मसीह के नाम में, दूर हो यीशु मसीह के नाम में। यीशु मसीह के नाम में हम शांति की आशीष की घोषणा करते हैं। परिवारों में शांति को हम जाहिर करते हैं, परिवार में यूनिटी को हम जाहिर करते हैं, कलीसिया में हम यूनिटी को जाहिर करते हैं। यीशु मसीह के नाम में कोई भी प्रकार के व्यसन या कोई भी प्रकार के पाप के बंधन में कोई भी है, उसे हम यीशु मसीह के नाम में फ्री करते हैं। पाप के दासत्व त-, तले से, पाप की गुलामी से वे छूटे, मुक्त हो यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से। यीशु का लहू प्रभु में हमारी कलीसिया के हर एक भेड़ों के ऊपर, ऑनलाइन जितने जुड़े उनके ऊपर उनके परिवार के लोगों के ऊपर, उनकी आमदनी ऊपर प्रभु, उनकी हेल्थ के ऊपर प्रभु, उनका जो कुछ है सब के ऊपर, हम सब के ऊपर यीशु का लहू मैं मांग लेता हूँ, यीशु के लहू की सुरक्षा में मांग लेता हूँ प्रभु। हमारी ये दुआ प्रभु यीशु के नाम से आप कबूल करें प्यारे पिता, आमीन। प्रभु ने सिखाई दुआ हम साथ मिलकर बोले, આકાશમાંના અમારા બાપ, તારું નામ પવિત્ર મનાવ, દિવસે મારે રોટલી આજે જેમ અમે અમારા ઋણીઓને માફ કર્યા છે તેમ તારું પરીક્ષણમાં ન લાવ, બુંદાઈથી છૂટકો કરો, રાજ્ય પરાક્રમ મહિમા સર્વકાળ સુધી તમારા છે, आमीन। प्रभु यीशु की कृपा, परमेश्वर पिता का प्रेम और पवित्र आत्मा की संगति हम सभी के साथ बनी रहे और संगति के महत्व को समझने और संगति में बने रहने में हमारी सहायता करें। मिलकर कहे आमीन। प्रभु आप सभी को आशीषित करे।